तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका दोबारा से रिवाइव Coding में। यार इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, हम यार MUI में ग्रुप बटन हम किस तरीके से बनाते हैं हम उस चीज़ को देखने वाले हैं, ठीक है। ग्रुप बटन मतलब क्या, यार एक सिंपल सा आपको एक फिगर दिखाता हूँ, ठीक है। अगर आप यहाँ देखोगे तो यार तीनों के तीनों बटन हैं, है ना, और तीनों एक साथ बिल्कुल ग्रुप हुए हैं, मतलब इसी को हम क्या बोलते हैं, ग्रुप बटन्स कहते हैं, ठीक है। तो अगर मेरे को इस तरीके के ग्रुप बटन्स बनाने तो कैसे बनाएंगे, चलो इसको अपन देखते हैं, ठीक है। इसके लिए सबसे पहले अपने को आना पड़ेगा कोड एडिटर में, और कोड एडिटर में आने के बाद यार हमें यहाँ से तीन चीज़ें इंपोर्ट करनी पड़ेगी, ठीक है। पहला तो एक काम कर लेते हैं, जैसे मैं जो मेरा कंपोनेंट है उसको रैप करने के लिए हम स्टैक सबसे पहले कर लेते हैं इंपोर्ट, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ स्टैक, दूसरा मैं लिखता हूँ यार बटन, क्योंकि ऑब्वियसली बात हम बटन के साथ काम करने वाला हूँ। और तीसरा मैं एक और ऐड करता हूँ जिसको मैं बोलूँगा बटन ग्रुप, ठीक है। क्या लिखूँगा, बटन ग्रुप, राइट। तो हमने तीनों को इंपोर्ट कर लिया। अब हम क्या करेंगे कि यार इस सबसे पहले एक बटन ग्रुप वाले कंपोनेंट को लेंगे, ठीक है, और इस बटन ग्रुप के कंपोनेंट को हम यहाँ रेंडर करेंगे और इसके अंदर हम अपने तीन बटन और बनाएंगे, ठीक है। तो बेसिकली ये एक पेरेंट बटन हो गया, एक बटन ग्रुप को हमने एज एन पेरेंट लिया है, ठीक है, और इसके अंदर हम तीन चाइल्ड बटन्स लेते हैं, ठीक। अब इन तीनों को हम नाम दे देते हैं, ठीक है, जैसा कि मैंने वहाँ फिगर में दिया हुआ है। तो यहाँ मैं क्या करता हूँ, लेफ्ट राइट और सेंटर कर देता हूँ, ठीक है। अब हम अगर यूआई में आए तो आप देखो यार लेफ्ट राइट और सेंटर ये तीनों ही बेसिकली एक ग्रुप के अंदर आ चुके हैं, ठीक है। अब ग्रुप के अंदर आ चुके हैं, शायद आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा होगा, मैं काम करता हूँ थोड़ी देर के लिए इस ग्रुप वाले को हटा देता हूँ। तो अब आप अगर देखोगे तो ये तीनों के तीनों इस तरीके से अलग अलग दिखेंगे। और आपको और अच्छे से दिखाने के लिए मैं काम करता हूँ तीनों ही बटन्स को जो वेरिएंट है उसको कंटेंट कर देता हूँ। तो यार अब अगर आप यहाँ आके देखोगे तो बेसिकली आप देख सकते हो कि ये तीनों के तीनों बटन एक साथ हैं तो ज़रूर, मगर बिल्कुल अलग अलग हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ को मेरे को हटाना है तो हम बेसिकली इस Group Button Component का यूज़ करते हैं, जिससे कि मेरे तीनों के तीनों बटन इस तरह से ग्रुप में आ जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ तो आपको समझ में आ गई। अच्छा, एट द सेम टाइम हम यार इस ग्रुप जो बटन है, ठीक है, इसकी जो डायरेक्शन को भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप देखोगे तो अब इसकी डायरेक्शन रो है, राइट। तो हम इसको अगर कॉलम में चेंज करना है तो मेरे को ज़्यादा कुछ नहीं करना, मेरे को सिंपल सा यहाँ एक प्रॉपर्टी लिख देनी है, यहाँ डायरेक्शन, राइट। और इस डायरेक्शन जो एट्रीब्यूट होगा D I R E C T I O N, इसकी मैं डायरेक्शन को चेंज करके कर दूंगा कॉलम, राइट। तो डायरेक्शन चेंज करने के लिए वो क्या करना पड़ेगा, क्या यार मेरे यहाँ डायरेक्ट डायरेक्शन लिख सकता हूँ, क्या डायरेक्शन लिख के उसको रो और कॉलम दे सकता हूँ? नहीं, ऐसा मैं नहीं कर सकता, ठीक है। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, मेरे को यार यहाँ अपना स्टैक कंपोनेंट लेना पड़ेगा जो मैंने यहाँ आपके लिए इंपोर्ट किया हुआ था सबसे पहले, ठीक है। इसको मैं यहाँ लूँगा और इस स्टैक कंपोनेंट के अंदर मैं इस पूरे बटन वाले ग्रुप को रैप कर दूंगा, ठीक है। अब इस रैप करने के बाद बेसिकली अब मैं यहाँ अगर इस स्टैक वाले कंपोनेंट को डायरेक्शन प्रॉपर्टीज़ की देता हूँ और उसकी प्रॉपर्टी को चेंज करके कॉलम कर देता हूँ, ठीक है, तो उस केस में अगर आप देखोगे तो अब ये जो मेरा बटन है ये रो से मेरा कॉलम में चेंज हो जाना चाहिए, ठीक है, मगर अभी भी नहीं हुआ, ठीक है। तो अभी यार अभी ये क्यों नहीं हुआ, क्योंकि आ, मैंने यहाँ क्या दिया यार, मैंने यहाँ प्रॉपर्टी में, ठीक है, डायरेक्शन में मैंने कॉलम दिया हुआ है, ठीक। और एट द सेम टाइम मेरे को यहाँ क्या करना पड़ेगा, आ, जो इसकी आ, वेरिएंट्स है, ठीक है, जिसका ओरिएंटेशन है इन बटन का, सॉरी जो मेरे इन बटन का ओरिएंटेशन है उसको मेरे को चेंज करके करना पड़ेगा। सबसे पहले तो यार मैं इसको थोड़ा सही कर देता हूँ, ये प्रॉपर्टी यहाँ नहीं आएगी, ठीक है, तो इसको हम हटा देते हैं। और अगर मैं यहाँ आऊँ तो यहाँ बेसिकली एक प्रॉपर्टी ऐड होगी ओरिएंटेशन की, ठीक है, और इस ओरिएंटेशन की प्रॉपर्टीज़ को हम दो इसकी वैल्यू होती है, ठीक है, या तो वर्टिकल रख सकते हो तो रो रख सकते हो, तो हम यहाँ वर्टिकल रख देंगे, ठीक है। अगर मैं यहाँ इसकी प्रॉपर्टी को वर्टिकल कर दूँ तो आप क्या देखोगे कि यार ये जो ग्रुप के बटन है ये सीधा अपने वर्टिकल फॉर्मेट में आ चुके हैं, ठीक है। अब एट द सेम टाइम यार मैं ये जो पूरा का पूरा जगह एक लेके घेर के बैठा हुआ है, ठीक है, तो मेरे को ये अगर नहीं चाहिए, मैं चाहता हूँ कि तीनों के तीनों बटन इस तरीके से साफ़ सुथरे ऐसे हो जाएँ, ठीक है। तो ये चीज़ के लिए करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं करना यार, यहाँ आने के बाद यहाँ आने के बाद मैं इसको डायरेक्शन जो है ना स्टैक के अंदर क्या करूँगा, डायरेक्शन की प्रॉपर्टी का यूज़ करूँगा और इसको मैं चेंज कर दूँगा रो, ठीक है। तब अगर आप देखोगे तो तीनों के तीनों अपना एक साथ जैसे एक बटन को होना चाहिए वैसे एक साथ आ चुके हैं, ठीक है। एट द सेम टाइम यार अगर मेरे को इसके कलर को चेंज करना है तो वो भी मैं कर सकता हूँ, ठीक है। और वो चीज़ करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, इस ग्रुप बटन वाले के अंदर आके मेरे को यहाँ कलर प्रॉपर्टी डिफाइन करनी पड़ेगी और कलर प्रॉपर्टी के अंदर मैं जो भी कलर देना चाहता हूँ वो दे सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ हम दे देते हैं यार इसकी कलर को सेकेंडरी, तो सेकेंडरी कलर देते ही अगर आप यहाँ देखोगे तो भाई मेरा कलर चेंज हो गया, सेकेंडरी हो गया, ठीक है। इस तरीके से आप कोई भी कलर दे सकते हो, जैसे मैं सक्सेस भी दे सकता हूँ और यहाँ यार मेरा कलर सक्सेस वाला हो गया, ठीक है। तो आपने देखा इस तरीके से आप यहाँ से अपना कलर प्रॉपर्टी चेंज कर सकते हो। एट द सेम टाइम आप यार यहाँ अपना साइज़ प्रॉपर्टीज़ को भी चेंज कर सकते हो। अगर मैं यहाँ साइज़ लिखूँगा, ठीक है, तो साइज़ में भी मेरे पास तीन अलग अलग ऑप्शन होंगे, लार्ज, मीडियम और स्मॉल। मैं चाहूँ तो यार स्मॉल भी कर सकता हूँ। अगर हम स्मॉल करूँगा तो इसकी जो साइज़ होगा, अगर आपने देखा कि स्मॉल हो चुका है, ठीक है। इसके अलावा यार मैं इसमें कलर मैंने यूज़ कर लिया, ओरिएंटेशन यूज़ कर लिया, वेरिएंट मैंने यूज़ किया ही हुआ है, ठीक है। तो अगर आप वेरिएंट यूज़ करना चाहते हो, मतलब मान लो कि यार अगर आप इन तीनों को वेरिएंट्स को नहीं यूज़ करना चाहते, ठीक है, इसके अलावा आप क्या करना चाहते हो कि यार मैं एक ही वेरिएंट को यूज़ करूँ और इन तीनों की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। तो वो हम क्या कर सकते हैं, फिर इस ग्रुप बटन के अंदर ही डायरेक्ट वेरिएंट दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ मैंने सीधा कंटेंट अगर लिख दूँगा, ठीक है, तो ये वैसे ही एकदम सेम काम करेगा जैसे मैंने तीनों बटन पे वेरिएंट दिया हुआ था, ठीक है। अगर आप यहाँ हो तो देखो तीनों बटन पे वेरिएंट भी है, ठीक है, और एग्जैक्ट वो सेम इसी तरीके से काम कर रहा है जैसे पहले कर रहा था, ठीक। और वही यार सिंपल सी बात है कि यार अगर मेरे को किसी भी बटन के क्लिक पे कुछ चीज़ करनी है, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ एक ऑन क्लिक फंक्शन लगा दूँ, ठीक, तो ये तीनों के तीनों बेसिकली भले ही ग्रुप में है, ठीक है, मगर काम बिल्कुल अलग अलग करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ एक क्लिक हैंडल लगा दूँ और इसके अंदर मैं एक कॉल बैक फंक्शन क्लिक कर दूँ और यहाँ मैं लिख दूँ भैया alert something maybe I got hit, ठीक है, तो यार ये जो मेरा फंक्शन है वो एग्जैक्ट एक कॉल बैक कॉल बैक फंक्शन की तरह ही काम करेगा, ठीक है। अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ जो एरर है वो बस इसलिए दिखा रहा था यार क्योंकि आ, हमने अभी तक उसको कंप्लीट नहीं किया था, ठीक है। तो अब मैं अगर इस लेफ्ट वाले बटन पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास वो अलर्ट बॉक्स आना चाहिए। देखो क्लिक किया और ये आ गया, ठीक है। तो अब इस तरीके से अपना जो भी इस ऑन क्लिक में हैंडल करना चाहते हो आप यहाँ इस तरीके से आराम से यहाँ हैंडल कर सकते हो, ठीक है। आई होप यार आपको समझ में आ गया हो कि ग्रुप बटन का यूज़ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको डायरेक्शन चेंज करना है तो आपको बस इतना सा काम करना है, ओरिएंटेशन को चेंज कर तो डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। एक बार दोबारा से देख लो, आपने बटन जो ग्रुप, आपने जो बटन ग्रुप लिया हुआ था, ठीक है, उसमें रैप कर देना है अपने बटन्स को, ठीक है, जितने भी आप बटन्स को एक साथ यूज़ करना चाहते हो, और उससे जो आपकी ग्रुपिंग हो जाएगी बटन्स की, ठीक है। एट द सेम टाइम आप ओरिएंटेशन चेंज कर सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो, साइज़ चेंज कर सकते हो, और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जिसको आप जाके MUI के कंपोनेंट एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है। आई होप यार आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी और मिलते हैं यार अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए यार have a nice day and यार कंटेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है। चलो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे यार एंड गुड बाय।